दोस्तों आज का वीडियो है भारत के शहर और उनके उपनामों के बारे में, यानी किस शहर को किस अन्य उपनाम से जाना जाता है। जैसे कि भारत का बोस्टन व मानचेस्टर किसे कहा जाता है, तो इसका सही आंसर होता है अहमदाबाद। तो भारत का बोस्टन और मानचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है। तो अहमदाबाद है गुजरात राज्य का शहर, यानी गुजरात का सबसे बड़ा शहर है अहमदाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, leather city of South India किसे कहा जाता है? तो सही आंसर होगा हमारा बनियामवादी, यानी ऑप्शन नंबर बी सही होगा। Leather city of South India Vaniyambadi को कहा जाता है और ये बनियामवादी है तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिटी ऑफ टेम्पल व सांस्कृतिक व आध्यात्मिक भारत की राजधानी किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है वाराणसी को, यानी इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। और दोस्तों ये वाराणसी है उत्तर प्रदेश राज्य का शहर। दोस्तों अगर आपको वीडियो में बताए गए क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं, Helpfull लग रहे हैं, तब आप Exam Skill यूट्यूब चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि प्रत्येक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास में सबसे पहले पहुंचता रहे और आपकी एक भी वीडियो मिस ना हो। और दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे वाकई दिल से तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिटी ऑफ लेक्स किसे कहा जाता है? तो सिटी ऑफ लेक्स कहा जाता है श्रीनगर, थाने, नैनीताल, भोपाल। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ई सही होगा। श्रीनगर को तो आप जानते ही हैं जो कि जम्मू कश्मीर में है। फिर आता है आपका थाने, थाने है महाराष्ट्र में। फिर है नैनीताल, नैनीताल आता है उत्तराखंड में। और भोपाल को तो आप सभी जानते ही होंगे जो मध्य प्रदेश की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेटवे ऑफ नॉर्थ इंडिया किसे कहा जाता है? तो गेटवे ऑफ नॉर्थ इंडिया कहा जाता है सिलीगुड़ी को, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। और ये सिलीगुड़ी है पश्चिम बंगाल राज्य का शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग सिटी किसे कहा जाता है? तो योग सिटी कहा जाता है ऋषिकेश को, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। और ये ऋषिकेश है उत्तराखंड राज्य का शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वीन ऑफ डेक्कन किसे कहा जाता है? तो क्वीन ऑफ डेक्कन कहा जाता है पुणे को, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। और ये पुणे है महाराष्ट्र राज्य का शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरिस ऑफ द ईस्ट किसे कहा जाता है? तो पेरिस ऑफ द ईस्ट कहा जाता है पुडुचेरी को, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑरेंज सिटी किसे कहा जाता है? तो ऑरेंज सिटी कहा जाता है नागपुर को, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। और ये नागपुर है आपका महाराष्ट्र राज्य का शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन व हेरिटेज सिटी किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है मैसूर को। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। और ये मैसूर है कर्नाटक राज्य का शहर। ग्रीन सिटी भी मैसूर को कहा जाता है और हेरिटेज सिटी भी मैसूर को ही कहा जाता है, यानी इसके दो उपनाम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वीन ऑफ द माउंटेन किसे कहा जाता है? तो क्वीन ऑफ द माउंटेन कहा जाता है मसूरी को, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। और ये मसूरी है उत्तराखंड में, मैसूर है कर्नाटक में और मसूरी है उत्तराखंड में। ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर हब सिटी किसे कहा जाता है? तो पावर हब सिटी कहा जाता है मुंडी को, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। और ये मुंडी है मध्य प्रदेश राज्य का शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिटी ऑफ सेवन आइलैंड व ड्रीम गेटवे ऑफ इंडिया और वह आर्थिक राजधानी किसे कहा जाता है? दोस्तों ये तीन नाम है, सिटी ऑफ सेवन आइलैंड यानी सात टापुओं पर बसा हुआ, फिर है ड्रीम्स गेटवे ऑफ इंडिया यानी भारत के प्रवेश का द्वार, फिर है आर्थिक राजधानी यानी पैसों के मामले में राजधानी। तो ये सभी नाम है मुंबई पे, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। और ये मुंबई को तो आप जानते ही होंगे जो कि महाराष्ट्र राज्य का सबसे बड़ा शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंगो सिटी किसे कहा जाता है? तो मैंगो सिटी कहा जाता है मालदा को, यानी जो मालदा आम होता है, आप कहते हैं कि ये मालदा आम है, तो मैंगो सिटी के नाम पर ही उसका मालदा नाम पड़ा, क्योंकि वहां पर मालदा आम का सबसे ज्यादा पैदावार होती है, तो उसके स्थानीय नाम के नाम पर ही उस आम का नाम मालदा रख दिया गया। और ये मालदा है पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथेंस ऑफ ईस्ट व सिटी ऑफ फेस्टिवल, फिर तीसरा नाम है टेम्पल सिटी। तो ये तीनों नामों से किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है मदुरै को, और ये मदुरै है तमिलनाडु में। दोस्तों ये थे भारत के शहर और उसके उपनामों का पहला पार्ट। अगर आप सेकंड पार्ट को भी देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है और ये आपके एग्जाम में भी बहुत बार पूछे जाते हैं। और दोस्तों इस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखा है। अगर आपने अभी तक भी Exam Skill यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कीजिए। और दोस्तों वीडियो को Like करना मत भूलिएगा। तो ठीक है, मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप स्क्रीन पर शो हो रही वीडियोस को देखिए। Thanks for watching Exam Skill.